और अगली खबर बेतिया से है जहां मुफसल थाना पुलस ने स्पिरिट की बड़ी खेब को जब्त किया है तो मुफसल पुलस ने पिपरा कोठी चौक फुलवारी अमवा मज़ार के समीब शापे मारी कर स्कॉर्पियो गाडी में लदे खेब को जब्त किया तो वहीं 24 गैलन में रखे 840 लीटर स्पिरिट के साथ स्कॉर्पियो गाडी को जब्त कर लिया है गुपत सूशना मिली थी कि कोठी चौक के समीब कुछ संदिग्ध गतिविदी होने वाली है सूशना पर मुफसल थाना अधेक्ष अभिराम सिंग के नेत्रत में एक टीम गठन किया गया टी कर दिन आंट इस तरीकों 38 2024 को रात्री में एक सुचना मिली थी कि कुछ संदिग्ध गतिविदी कोठी चौक के पास है जैसे ही सुचना मिली तो मेरे द्वारा जो है जो फाना धेक्ष है आपके बगल में बठें इनको मेरे द्वारा निदेशित किया गया तो इन्होंने जा जा तुछना सत्यापन के उपरांक एक टीम हम लोगों ने गठिट किया तीम गठिट करके वहां पर रेट किया गया जो जगह है वो के कोठी चौक फुलवारी अमवा मजहार के पास वहां पर जब चेक्टिंग लगाया गया तो चेक्टिंग के दौरान पिक्रा चोक से जा तौक टीम हम अजहार की तरह पारी एक उजलिए स्कॉर्प्यों वो रोका गया पर जो है ुसका ड्राइबर जो है चोड़ के भाग दिया कि ज़िला स्कॉर्प्यों था उसका रैस्टेसन नंबर बीयारेकीश भी 6705 है उसका तलासी लिया गया तलासी लेने पर उसमें चोबिस ग्यलन निले रंगा ग्यलन का स्पृट जैसा करल बदार में एक मुवाइल होन जब किया है